देर्टेटिशे है इस त्रॉटेक्शिन क्या ये अपने अपनी स्क्रिल्ण में जिसके जब दिस्पर्श्ट बेस और इस्पर्शन मीधि आपस मैं इफिनिटी है और एक प्रशुशन बन है, साथ ही उसकी पार्टिकिल्स साइज की रेंज 10 पावर माइनस नहाएं मिटर से 10 पावर माइनस 6 मिटर के पीछ में हैं और बिना कोई extra stabilizing agent के बिना ही वो सोल्स अपने आपके stabilizer को है और दोनों मिच सकते हैं इस तरह के सोल्स को मिलाय होने कुझे हैं means liquid loving feelings means there is no need of stabilizing agent but hydrophobic sodium हम दिखते हैं या रायल phobic sodium हम दिखते हैं generally collider or dispersed case के पार्ट के size की range collider range की है means चलिपाव माइनस 9 से चलिपाव माइनस 6 मीटर के रीच में लेकिट उसकी dispersion medium के साथ affinity means means instability के नहीं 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 तो ऐसा source करता लायव दिखते हैं इस सोल्स को stable करने के लिए हैं हम कुछ उपर से लायव दिखते हैं लायव दिखते हैं क्या होगा है जो बड़े particles है जो बड़े particles है यह लायव दिखते हैं उस वह लायव दिखते हैं तो ऐसा लायव दिखते हैं तो ऐसा लायव दिखते हैं जो लायव दिखते हैं जो लायव दिखते हैं ऐसा लायव दिखते हैं बढ़ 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 अब पर प्रिच्टि पर टेंगतर और राइवलेश्व आप अब अब बाइव नियुक्ति ऑपे तो दैग निस आयोफोड़ी सोल को श्टिबल करने के यह नियुक्टि अब स्टिबल करने के यह हमने कुछ उसमें कर दाद दिया मतलब लायरफोरिक सोल बनाने के बाद हमने रहता हम उस नियरवाल को सेटल जाओ तो ऐसे नहीं लायरफोरिक सोल को थम प्रोटेक्ट करते हैं मिस्त देख़िक सोल आम पना रहा है लायोफोरिक सोल पना कि बना करते हैं लायोफोरिक सोल आयर इस पर शूरिक प्रोटेक्ट वो रोगता है। वो झाल डायोफोबिक सोल patient तो ऐसा प्रोसेस के लागा प्रेशिन यह पातरा रा एक क्रिटी बनाए रहता है किसके साथ डिस्पोर्शन दनी के साथ ओके नौ इसी प्रोसेस जन्री गोल्ड तो चड़िए लिए सबसे पहले और उसे गोल्ड नंबर दो क्या है गोरेटोर। वह त्यान से कि अगर यह ऐन कुंत्स आपको ख़ी एक तो भी आए तम ही गोर्पस मुझोंना है क्या है गोर्पस देखा। क्ष любовATOR मातने कि इतला कि सना दर मिनिमम् फांटिंटीटीफ। और वॉच़िफ पारिड्स। जो हमने उपर से एट के ता दायों के लेख वहाँ है, विच इस मस्ट सफिशेंट जो की जरूरी है, विच इस सफिशेंट, ताप रहे है, तू कोईगिलेशन, कोईगिलेशन तो रोप में के लिए, तू 10 Mg of red gold sold, 10 Mg red gold sold के, जो की 1 Mg एने 10% initial डायों होदा है, मिस हमने क्या इक आप रहे हैं, हमने red gold sold, इ 10 Mg बेक्ड़ हुए, तेने 10 Mg रहे निहींदे वार, हमने तेने 10 Mg red gold sold को तका रोप से वन परसेंट , 1 Mg refine के लिए, कि हम ने अगर थोड़ा सा खरें प्रोटेक्टिव ट्रेक्ट एंक कर थे मिल्गा मिल्गा इस बुस्ट शब्सक्षाइब कर दिन जोबी चलुकि यह ओप 10 अलोट पूर्ट विच वैं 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 अध्या वान चेर्ट पर सब्सक्राइब यादि वो कमसे का नमान है जो हमने 1% एक क्या दा आए एक सोट का वो को अधिरेशन को रोग दे गोल्ड सोल के जो कोईगुरेशन एक 10% LACL का स्लूशन जादे पर दोता है का वोग रुषर एक सोल गोल्ड जो रोग सोल वोल्ड माने एक स्लूशन एक स्लूशन एक स्लूशन म्री रहलते डिल्न एक भूल्डर माना । एक पर दोस्फेशन को जोड़ेशन । रिकूईन म olar 110% but the conditions, one is an oil phase, it means there are two types of commercial, water in water, sorry, oil in water, means water is dispersion medium, and oil is the dispersed phase, it is present in small amount, oil is present in small amount, and water is present in more amount, that is not dispersion medium, and that is not dispersed phase, so this solution is at O by O, oil in water. for example milk, milk means liquid fat, you keep coming out, is dissolved in water, liquid water, liquid fat is dissolved in liquid water, soil, oil in water, emersion, next water in water, means water disperses phase, soil, disperses phase, oil dispersion medium, and if oil is not like water, water in water, for example butter, it means oil, oil is dissolved in water, it means water is dissolved in water, what is oil emersion, okay, there is two types of emersion, emersion, the process of forming an emersion, an emersion deprivation, by mixing the dispersed phase and dispersion medium, with a suitable stabilizing, which is known as emersion, with a suitable stabilizing engine, which is known as emersion, so you have the same a system, you put in oil, areblood melting, and water पर परने किनी जरू निया, कि emulsion की stabilisation की जरू निया, ऐसा agent, emulsifying agent कराता है, emulsifying agent कराता है, process कराती emulsification करा, एक बार निया, the process of formation, forming and emulsion by mixing the dispersion, dispersion medium, with the stabilizing agent, is known as emulsification and the stabilizing agent is for emulsifying agent, okay, ये मैंने chapter collect, आपी complete किया, इसमें इसमें इस अप्रेक्टिशन पचेंगे, ज्योंकि आप आप्रेक्टिटी की बुक्से बेजिए ना, बाहिकी आलोस चेक्टर कम्टिट होगया, तो जो ब्रांच माने चलेजिए सब के सेमिसी, जिसमें इन चाप्रस दे, आप्रेक्टिशन प्रेक्टिटी बुक्षिंगे, एक प्रेक्टिटी की तेक्री एक्टिए ये मैंने कु खिया जिए।